सब्सक्राइब कीजिए वैदिक ज्योतिष चैनल को और साथ ही बेल आइकन भी दबा दी ताकि नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। जय संतोषी माँ। दोस्तों, स्वागत है आपका वैदिक ज्योतिष में। जानते हैं आज क्या कहती है आपकी राशियाँ, कैसा रहेगा आपका दिन। शुरुआत करते हैं आज के शुभ विचार से।
अपनों पर भी उतना ही विश्वास रखो जितना दवाइयों पर रखते हो। प्रकाश बांटने से चिरागों की रोशनी कम नहीं हो जाती। जब जेब में रुपए हो तो दुनिया आपकी औकात देखती है और जब जेब में रुपए ना हो तो दुनिया अपनी औकात दिखाती है।
Aaj Ka Panchang
आठ दिसंबर दो हज़ार बाईस दिन गुरुवार, मार्गशीर्ष मास के शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तिथि सुबह नौ बजकर अड़तीस मिनट तक रहेगी। इसके उपरांत प्रतिपदा तिथि प्रारंभ हो जाएगी। रोहिणी नामक नक्षत्र दोपहर बारह बजकर तैंतीस मिनट तक रहेगी। इसके उपरांत मृगशीर्षा नामक नक्षत्र प्रारंभ हो जाएगी। आज का राहु काल अर्थात दिन का सबसे अशुभ समय दोपहर एक बजकर अड़तीस मिनट से दो बजकर संतावन मिनट तक रहेगा। आज का अभिजीत मुहूर्त अर्थात दिन का सबसे शुभ समय सुबह ग्यारह बजकर संतावन मिनट से बारह बजकर उनतालीस मिनट तक रहेगा। आज चंद्रमा वृषभ राशि पर रात्रि एक बजकर चौवालीस मिनट तक रहेगी। इसके उपरांत मिथुन राशि पर संचार करेगी और आज सूर्य वृश्चिक राशि पर रहेंगी। मेष राशि आठ दिसंबर दो हज़ार बाईस दिन गुरुवार। मेष राशि वालों के लिए आज का दिन काफी परेशानियों वाला हो सकता है और आपको कार्य क्षेत्र में कुछ समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। आज आर्थिक लाभ की समस्याएं भी रहेगी, परंतु आप अपने मन के विचार अथवा व्यवसाय का प्रचार खुलकर नहीं कर पाएंगे और इस कारण से आपको नुकसान हो सकता है। व्यवसायिक क्षेत्र में सामान्य सफलता मिलेगी। खनिज पदार्थों तथा सीमेंट के व्यवसाय से जुड़े जातकों को लाभ के अवसर प्राप्त होंगे। सामाजिक क्षेत्र से जुड़े जातकों को आज काफी प्रसिद्धि प्राप्त होगी। कार्य क्षेत्र में किसी प्रकार के व्यवधान आ सकते हैं। छात्रों को शिक्षा के क्षेत्र में कुछ अड़चनों का सामना करना पड़ सकता है। सफलता के लिए एकाग्रता बनाए रखें, जो लाभ होगा। जोखिम भरे निवेशों से बच कर रहें। लेन देन में सावधानी भी बरतें। पारिवारिक जीवन में आज मानसिक उलझन महसूस करेंगे। आज आपको अपने घर में किसी प्रकार के असंतोष का सामना करना पड़ सकता है। आपको लगेगा कि सारा दबाव आपके ऊपर है। परिवार में वाद विवाद से बचें। अकारण क्रोध आपके रिश्ते को खराब कर सकता है। प्रेम संबंधों में नवीनता एवं मधुरता बनी रहेगी। अचानक कुछ पारिवारिक खर्चों में बढ़ोतरी से परेशानी होगी।
मनोरंजन के लिए आज समय निकालें, इससे तनाव से दूर होने में सहायता मिलेगी। पेशेवर रूप से यह समय दांव लगाने और नए रास्ते प्राप्त करने का हो सकता है। अचानक हुए ब्रेकअप या अलगाव से आप नए अवसरों को खोजने के लिए स्वतंत्र होंगे। बुजुर्गों को लेकर सचेत रहें, खासकर अपने दादाजी के समान किसी व्यक्ति के लिए जिन्हें आपकी सहायता की जरूरत हो या जो आपकी मदद करें। आप अभी खुद के आध्यात्मिक विश्वासों के संपर्क में हैं। सही दिशा में अपने मार्गदर्शन के लिए इनका प्रयोग करें, क्योंकि आप खुद को पेशेवर या भावनात्मक चौराहे पर खड़ा पा रहे हैं। प्यार, विवाह, बच्चे और काम में आपकी रचनात्मकता आज आपको लाभ पहुंचाने में मदद करेगी। हालांकि काम अतिरिक्त जिम्मेदारियों को लाता है, लेकिन आप इसे भी बखूबी पूरा करेंगे। संचार, कल्पना, चतुरता आपके व्यक्तित्व का हिस्सा है। आप स्वयं ही उन स्रोतों को खोज लेंगे जो आपको लक्ष्य की ओर ले जाती हैं। आप बाधाओं को दूर करने में व्यस्त हैं जो लंबे समय से आपको परेशान कर रही थी। आंतरिक खुशी ही सब कुछ है और यही जीवन में बदलाव लाती है। आज के रोज जो भावुक मिजाज आप पर छाया हुआ है, उससे निकलने के लिए बीती बातों को दिल से निकाल दीजिए। आज अगर आप दूसरों की बात मानकर निवेश करेंगे तो आर्थिक नुकसान तकरीबन पक्का है। दूसरों को प्रभावित करने की आपकी क्षमता आपको कई सकारात्मक चीजें दिलाएगी। अपने रोमांटिक ख्यालों को हर किसी को बताने से बचें। कामकाज में आ रहे बदलावों के कारण आपको लाभ मिलेगा। आज सोच समझकर कदम बढ़ाने की जरूरत है, जहां दिल के बजाय दिमाग का ज्यादा इस्तेमाल करना चाहिए। असहजता की वजह से आप वैवाहिक जीवन में खुद को फंसा हुआ अनुभव कर सकती हैं। आपको जरूरत है तो जीवन साथी के साथ आत्मीय बातचीत की। सावधानियां। आप किसी की दी गई सलाह से आगे बढ़ेंगे तो अच्छा नाम कमाएंगे। आपको आज किसी विपरीत परिस्थिति में भी धैर्य बनाए रखना होगा। स्वास्थ्य में यदि कुछ समस्या चल रही है तो आपको उन संकेतों को नजरअंदाज नहीं करना है। कारोबार कर रहे लोग जोखिम उठाने से बचें, नहीं तो समस्या हो सकती है। अपने किसी करीबी से सावधान रहना होगा, नहीं तो वह आपके साथ कोई छल कर सकता है। बात करते हैं लव लाइफ की। आज बच्चे आपके जीवन में स्पॉटलाइट पर हैं। रचनात्मक अंतर्दृष्टि से भरपूर होने के साथ साथ आप नए विचारों को अपनाने के लिए भी तैयार हैं। आप अभी रोमांटिक मूड में हैं, लेकिन मुश्किल में फंसे अपने रिश्ते को बचाने के लिए आपको लंबा समय बचाने के लिए आपको लंबा रास्ता तय करना है। मनोरंजन आपके लिए महत्वपूर्ण है क्योंकि आप दोस्तों की कंपनी का मजा ले रहे हैं या किसी दिलचस्प प्रसंग में भाग लेंगे। आध्यात्मिक मामलों को भी प्राथमिकता दें। आज आप जो चाहते हैं वो सब कुछ पूरा होगा। अगर आप सिंगल हैं तो कोई दोस्त या सहकर्मी किसी रोमांटिक प्रस्ताव के साथ आपको हैरान करेगा। व्यापार की या अपने प्रियजनों के साथ किसी कार्यक्रम की आप किसी में भी गलत नहीं हो सकते।
अपने पार्टनर को अपनी इन छोटी छोटी खुशियों में शामिल करना ना भूलें। आप खुद को एक उच्च बौद्धिक या यौन स्तर पर खोजने के लिए भी तैयार हैं। जैसे ही आप अपनी स्पिरिट में विकास देखेंगे, वैसे ही आप अपनी प्यार और अपनी भावनाओं के विस्तार में सक्षम होंगे। बात करते हैं करियर की। किसी रिश्ते या कनेक्शन का अंत आपके लिए एक नई और रोमांचक शुरुआत है। अपने मन की बात सुनें और आपके दिमाग के रचनात्मक विचारों को पूरा करने के लिए प्रयास करें। ऑफिस के राजनीति और बहस में फंसने से बचने के लिए कार्यस्थल में कूटनीतिज्ञ बनें। खाली समय का उपयोग करने के लिए नए रास्तों की तलाश करें। दोस्तों और प्रियजनों के साथ अच्छे समय बिताएं। दिलचस्प नई संभावनाएं आपका इंतजार कर रही है, इसीलिए खुली बाहों से उनका स्वागत करें। आप इस समय साहसी महसूस कर रही हैं। आप उन लोगों को पीछे छोड़ देना चाहते हैं जो आपका सहयोग नहीं करते या आपके कार्य की गुणवत्ता में बाधा है। अपनी कामों को पूरा करने के लिए अन्य लोगों पर अंधा विश्वास ना करें। बात करते हैं सेहत की। सेहत के लिहाज से देखा जाए तो आज आपकी सेहत मध्य रहेगा। गठिया के रोग से ग्रसित जातकों को घुटनों के दर्द से कष्ट संभव है। व्यायाम से लाभ होगा। आप गर्म पानी पिए। आज का उपाय, आज आप भगवान विष्णु जी की पूजा आराधना करें, शुभ रहेगा।
जीवन में हमेशा सकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ते रहें। आपका दिन शुभ हो।